कोई भी व्यक्ति किसी पर एक तरफा निर्भर नहीं रह सकता। किसी ना किसी कारण से वो भी तो हम पर निर्भर होंगे। कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ तो होगी जो उन्हें भी हमसे चाहिए होगी। ठीक यही मामला है अरब देशों का और भारत का। पिछले दो तीन दिनों से लगातार कहा जा रहा है कि भारत निर्भर है अरब देशों पर, हमें उनसे तेल चाहिए, हमारे लोग वहाँ पर काम करते हैं जिससे कि हमें डॉलर मिलते हैं। लेकिन कोई ये बात नहीं कर रहा था कि अरब देशों को भी भारत से कुछ चाहिए। और आज अरब देशों ने खुलकर दुनिया के सामने कह दिया है कि भारत प्लीज हमारा ध्यान जरूर रखना। ये देखने वाली बात है कि भारत अरब देशों की अब सुनता है या नहीं। दरअसल पूरा मामला कुछ ऐसा है कि आप सभी लोग जानते हैं पिछले दो तीन दिनों से भारत के खिलाफ कैसा एक बड़ा कैंपेन चल रहा था। इसी बीच भारत के उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू जी गए हुए थे कतर के दौरे पर, और ये कतर का दौरा इस पूरे विवाद से पहले शुरू हुआ था और अब जाकर ये खत्म हुआ है। लेकिन जैसे ही ये दौरा खत्म होने को आया और हमारे उपराष्ट्रपति जी भारत की तरफ रवाना होने वाले थे, ठीक उसी वक्त कतर की सरकार ने एक बहुत बड़ी रिक्वेस्ट करी भारत से। रिक्वेस्ट क्या करी? उन्होंने कहा कि हमारी फूड सिक्योरिटी का आप बहुत ज़्यादा ध्यान रखिएगा, उसकी डोर आपके हाथों में ही है। फूड सिक्योरिटी का ध्यान क्यों? दरअसल ये अंदाज़ा अब लगाया जा रहा है कि आने वाले दो साल बहुत ही कठिन होने वाले हैं, सूखा बहुत भयंकर पड़ने वाला है। ऐसे में खाने पीने की जो चीज़ें हैं आने वाले दो सालों में बहुत ज़्यादा कम होने जा रही है। ऐसे में वो देश जो खाने पीने की चीज़ें बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस करते हैं, जैसे कि भारत हो गया, रूस हो गया, इसके अलावा यूक्रेन, अमेरिका हो गया, इन देशों की महत्वता बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है। अब बात करें अमेरिका की, तो अमेरिका खाने पीने की चीज़ें खूब उगाता है, बड़े-बड़े फार्म होते हैं वहाँ पर, लेकिन वो ज़्यादातर चीज़ें भेज देता है यूरोप को। इसके अलावा रशिया की बात करें तो उस पर लगे हुए हैं प्रतिबंध, आप वहाँ से कुछ खास नहीं मंगा सकते। यूक्रेन के अंदर पूरा कृषि सेक्टर बर्बाद हो चुका है, आने वाले दो सालों में वो उठने भी नहीं वाला। ऐसे में भारत ही एक बहुत बड़ा एक्सपोर्टर और उत्पादक है खाने पीने की चीज़ों का। ऐसे में अरब देश चाहते हैं कि भारत उनका ऐसे कठिन समय में साथ दे और इन्हें खाने पीने की चीज़ें प्रोवाइड करे। और उसके ऊपर आप देख सकते हैं कतर ने खुलेआम ये कहा है कि भारत हमारी फूड सिक्योरिटी का जरूर से ध्यान रखे। और लिटरली आप देखिए कतर ने भारत से अश्योरेंस लिया है। जी हाँ, उन्होंने कहा है कि हम आपको ऐसे नहीं जाने देंगे, आप हमें अश्योरेंस दीजिए कि आप हमारा ध्यान रखेंगे। और फिर हमारे उपराष्ट्रपति ने चलते हुए कह दिया कि कोई बात नहीं, हम आपकी फूड सिक्योरिटी का जरूर ध्यान रखेंगे, आपको अकेला नहीं छोड़ेंगे। लेकिन ये तो आने वाला वक्त अब बताएगा कि भारत अरब देशों के साथ कैसा बर्ताव करता है। लेकिन अब मुझे लगता है कि उन लोगों के मुंह बंद हो जाने चाहिए जो ये कहते हैं कि भारत तो अरब देशों पर निर्भर है, जैसा अरब देश कहेंगे भारत वैसा ही करेगा। लेकिन हकीकत ऐसी नहीं है।
एक बार को भारत का काम तेल के बिना चल जाएगा, एक बार को हम डॉलर के बिना भी काम चला लेंगे, लेकिन अरब देशों का काम भारत से गए हुए अनाज के बिना नहीं चलने वाला एक भी दिन। जी हाँ, एक भी दिन नहीं चलने वाला। ऐसे में सबको इस बात को अब ध्यान में रख लेना चाहिए। हालांकि इस पर आपका क्या मानना है कमेंट करके जरूर बताएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much watching.